ओके गाइस, सो अभी सात बज रहे हैं और हमें करनी है सात बजे वाली पूजा। तो चलिए फटाफट से हम अपनी पूजा स्टार्ट कर लेते हैं। और जो ये व्लॉग आप देख रहे हो ये जन्माष्टमी व्लॉग पार्ट थर्ड है, ठीक है। तो ये आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ आज कि मैंने जन्माष्टमी वाले दिन शाम के सात बजे क्या किया, कैसे किया, वो सारी चीज़ें। तो चलिए हम चलते हैं अपने सेकंड रूम में। तो यहाँ सबसे पहले मैंने फ़ैन ऑन कर लिया क्योंकि थोड़ी सी पूजा की तैयारी करनी है, तब तक फ़ैन ऑन करके बैठेंगे। सो गाइज़ यहाँ पर मैं आके बैठ चुकी हूँ पूजा में और पहले थोड़ी सी तैयारी कर लेंगे पूजा की, जैसे कि दिया बत्ती बनाना है, धूप बत्ती बनाना है और जो चीज़ें हमने सुबह चढ़ाई थी वो चीज़ें हटा देंगे और जो चीज़ें रखनी है वो रख देंगे। जैसे इसकी फूल जो सूख चुके होंगे उन्हें हटा देंगे और अभी थोड़ी देर में पति देव जी भी हमारे साथ बैठ जाएंगे। हम दोनों ने फास्ट रखा है और दो ही लोग हैं हम लोग घर पे और दोनों ने फास्ट रखा हुआ है, तो जाहिर सी बात है साथ ही पूजा पूजा करेंगे हम लोग। सुबह भी पूजा हमने साथ में की थी और अभी शाम की पूजा भी साथ साथ में ही करेंगे और रात वाली पूजा भी साथ में ही करेंगे। तो बस अभी वो भी बैठ जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने जो भी तैयारी करनी थी वो तो कर ली है, अब आपको मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए अभी मैंने धूप बत्ती भी नहीं जलाई है, दिया बत्ती भी नहीं जलाई है और कपूर भी मैंने नहीं जलाया है। तो मैंने कहा एक बार आप लोग को शो करा देती हूँ। ये सब मैंने तैयारी कर ली है। शाम की सात बजे की पूजा कर रहे हैं, तो शाम के सात बजे तो मतलब नॉर्मली पूजा होती है सुबह शाम वाली, तो वो वाली पूजा कर रहे हैं। जन्माष्टमी की बारह बजे वाली पूजा भी आपके साथ शेयर करूंगी। और गाइज़ आपको पता है मैंने जैसे फर्स्ट व्लॉग में बताया था कि व्लॉग ना बहुत लेंदी हो जाएगा, तो मैं थर्ड पार्ट भी बनाऊंगी, तो मैंने ये थर्ड पार्ट बना दिया है। और अब मुझे लग रहा है कि इसका फोर्थ पार्ट भी बनाना पड़ेगा क्योंकि मैंने दो बजे तक शूटिंग करी थी रात की, तो वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। और जो अब जो आएगा ना व्लॉग, तो वो तो मेन होगा क्योंकि उसमें ही तो बारह बजे वाली पूजा आपके साथ शेयर की है, तो वो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिएगा मैंने कैसे पूजा की, क्या क्या मैं पूजा विधि मैं कैसे करती हूँ हमेशा, तो वो चीज़ें बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। आप ये मान लो जो व्लॉग पार्ट फोर्थ होगा ना वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि सारी पूजा तो उसी में ही करनी है। तो ये तो मैंने जो आज सारा दिन क्या किया अपने घर पर, मैं कैसे करती हूँ जन्माष्टमी कैसे क्या है, वो सारी चीज़ें आपके साथ मैंने पूरी की पूरी शेयर की है। तो यहाँ पे क्या है कि ये अभी मैं आरती कर रही हूँ। सबसे पहले हम लोग गणेश भगवान की आरती करते हैं और उसके बाद फिर माता रानी की करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग आप जिस भी इष्ट देवता को मानते हो उनकी पूजा करो। तो यहाँ पर मैं वही कर रही हूँ, इसीलिए हम लोगों को पूजा में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि हम लोग आरती करते हैं पहले गणेश भगवान की, माता रानी की, फिर उसके बाद विष्णु भगवान की, इस टाइप से मतलब हम लोग आरती कर लेते हैं, तो पूजा में टाइम लगता है। उसके बाद बस ये पूजा हम लोग नॉर्मली जो करते हैं आरती वगैरह वो कर रहे हैं। और उसके बाद मैं बताई क्या है कि बस मैंने वही शाम वाली पूजा है वही आपके साथ शेयर किया है। और अभी तक मैंने आपसे बोला ही नहीं कि व्लॉग पसंद आए तो लाइक छापना, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि वही नोटिफिकेशन की बेल होती है। नेक्स्ट टाइम कोई भी व्लॉग डालूंगी, कोई भी वीडियो पोस्ट करूंगी, सबसे पहले आप लोग के पास नोटिफिकेशन आएगा और आप सबसे पहले मेरा व्लॉग एंजॉय कर सकोगे। सो बेल आइकन प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सपोर्ट कीजिए मुझे प्लीज़ गाइज़। सो यहाँ पे अभी भी हमारी आरती चल रही है, जैसे मैंने बोला हम लोग दो दो तीन तीन आरती करते हैं, तो बस वही है। और क्या है, पतिदेव जी शूट कर रहे हैं, खैर उन्होंने भी आरती की थी इसके बाद, क्योंकि हमने दो तीन आरती करी थी तो वो तो पूरी आपके साथ शेयर नहीं कर सकते, वो करते तो व्लॉग और ज़्यादा लेंदी हो जाता। क्योंकि मैं क्या चाहती हूँ ना कि चाहे तो मैं इसे दो पार्ट ही बना देती या तो फिर तीन पार्ट ही बना देती, ठीक है, लेकिन ना फिर व्लॉग बहुत ज़्यादा लेंदी लेंदी बनाने पड़ते हैं, इसलिए मैंने आपकी सुविधा और अपनी सुविधा को देखते हुए छोटे छोटे व्लॉग बनाए ताकि आपको देखने में भी अच्छा लगे। और बस यही है। उसके बाद फिर पतिदेव जी ने आरती करी थी, जब उन्होंने शूट करना बंद कर दिया तो फिर उन्होंने भी आरती की थी, क्योंकि हम दोनों का ही फास्ट है तो जाहिर सी बात है दोनों ने ही आरती करनी है। जो चीज़ें मैं करूँगी वही चीज़ें वो करेंगे। तो यहाँ पर आप देखो, ये चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ कि हमने जब आरती अपनी पूरी कर ली, सो अब हम यहाँ पर कान्हा जी के ऊपर इस तरह से लाल रंग का कपड़ा रख देंगे और अब ये कपड़ा हम हटाएंगे रात बारह बजे, ठीक है। जब बारह बजे जन्म होगा हमारे कान्हा जी का, मेरे लड्डू गोपाल का जन्म होगा मेरे घर पर, तो मैं ये कपड़ा फिर हटाने वाली हूँ। गाइज़ वो फोर्थ पार्ट देखना बिल्कुल मिस मत करना, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो यहाँ पर मैंने इस तरह से लाल रंग का कपड़ा रख दिया है और बस अब यही बोला है कि कान्हा जी कुछ देर के लिए आप ऐसे रहेंगे और रात बारह बजे फिर आपका आगमन होगा मेरे घर पर। सो अपनी कृपा दृष्टि हमारे घर पर बना के रखिएगा। और जो मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे वीडियो को, मेरे व्लॉग को वॉच करते हैं, उन पर भी अपनी कृपा दृष्टि बना के रखिएगा, उनकी फैमिली पे और जो भी उनके फ्रेंड्स हैं उनकर, उन पर भी अपनी कृपा बना के रखिएगा। सो मेरे कान्हा जी सबकी सुनते हैं, सबकी पूरी करते हैं और बस यही है। और कहते हैं ना कि जो मतलब वैसे तो भगवान सभी देवी देवता हैं, ठीक है, लेकिन कान्हा जी सच में एक ऐसे हैं जिनका हम लोग जन्म उत्सव बहुत ही उत्साह के साथ मनाते हैं, है ना। आप लोग ने भी देखा होगा भगवान तो बहुत हैं, लेकिन केवल एक ही हैं हमारे लड्डू गोपाल जिनका हम लोग जन्मदिन मनाते हैं। सो बस हमारी पूजा हो चुकी है। यहाँ पर हमने अपने कान्हा जी को भी इस तरह से ढक दिया है। उनको लाल रंग के कपड़े से ही ढकना चाहिए। तो ये माता रानी की चुन्नी थी मेरे पास साफ़ सुथरी, तो उन्हीं से मैंने ढक दिया है। और ये झूला है कान्हा जी का, तो हम लोग अभी झूले में नहीं बैठाते हैं। जब तक कान्हा जी का जन्म नहीं हो जाएगा तब तक हम लोग उससे पहले कान्हा जी को झूला नहीं झुलाते हैं। तो बस यही है। और आज के व्लॉग में पूजा मैंने आपके साथ शेयर की है। सो उम्मीद करती हूँ आपको आज का व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। सो पसंद आया है तो आपको पता है आपको क्या करना है, मतलब दिल खोल के आपको लाइक छाप देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं इसके फोर्थ पार्ट में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys.